हेलो वर्वन वेलकम बैक तो दिजी चनल लास्ट मिनिट रिवीजन विद आरेसम और हीर आम बैक विडियो तो फाइनली जो हम वेट कर रहे थे टी वाइबी कॉम सेमिस्टर 6 टाइम टेबल जो है वो फाइनली आ चुका है और आपके पास भी टाइम टेबल आपको अपने र रही थी कि टाइम टेबल नहीं आया अभी तक क्या एक्जाम पोस्ट पॉंड हो सकता है कि नहीं तो बेसिकली फिलाल तो टाइम टेबल आ चुका है और अगर हम देखे तो सेमिस्टर 6 के लिए काफी ज़्यादा टाइम मिला था बट स्टूडन्स बेसिकली प्रिपैर नही हमारी ये चाहिए आपको लास्ट बिःवेजन विद आरेज नहीं है टूट है। स्टाइंशय आपको चीजत ही थो को पड़ना है और इसे आपको पुसक्न होगा वेश्टchnite। प कंश्य Опने सरंब्रीने की सरय जो है तर लें 30 success बेटानी संस्ट हिसे चर्णink that तो first paper आपका होने वाला है financial accounting का उसके बाद अगर हम आगे बढ़े तो उसके बाद हमारा जो second paper होने वाला है that will be on 6th of April और इस दिन भी same time है और इस दिन भी आपका paper होगा cost accounting का तो first paper आपका financial accounting है second paper आपका जो है that will be cost accounting उसके बाद आगे बढ़ते है 6th April के बाद अगर हम देखे तो 6th April Thursday के बाद directly Monday को paper है इसका मतलब आपको यहाँ पे 6th के बाद 7th, 8th, 9th आपको 3 दिन की छुट्टी मिल रही है to prepare your economics तो लेकिन यह 3 दिन की छुट्टी जो बीच में मिल रही है इसमें आपका economics है और एक तो आपका commerce का subject है which is called HRM, तो 10th of April को आपकी exam होगी and the subject is business economics, 10th of April के बाद आपकी exam होगी 11th of April को and 11th of April को आपकी exam होगी commerce 6 की, तो usually यह सारे papers तो हर college में compulsory है, accounts का paper और economics और commerce normally, economics और commerce तो compulsory है, दो accounts के बदले में आप बाकी के भी theory कुछ paper से वो ले सकते हो, लेकिन इसके बाद कुछ applied components आते है और अगर हम applied components की बात करें, तो उसमें कोई बच्चे taxation लेते है, कोई बच्चे export marketing लेते है, कोई बच्चे transport लेते है, merchant banking लेते है, ऐसे बहुत सारे different papers है, तो 12th April को आपका exam ह direct and indirect tax मतलब इस बार तो अभी indirect tax है, that is called GST, तो 12th April को आपको वो paper देना है, उसके बाद 13th April को export marketing है, जिनका भी export marketing नहीं है, उनको 13th April को छुटी रहेगी, 13th April को बाकी के भी बहुत सारे optional papers आपको यहां पे दिख रहे है, 13th April के बाद अगर हम देखे, तो directly फिर paper होगा, जिन का computer का paper है, उनका paper होगा 17th April, और 17th April को paper होगा computer systems and applications, 17 तरीक को, और जिनका subject computer नहीं है, उनके subjects फिर आगे आपको इस तरीके से subject से, labor welfare है, psychology है, किसी का अगर, कोई all different subject है, जैसे कि कुछ बच्चों का subject होता है, EMSSI का, तो EMSSI का paper फिर 19 April को आ जाएगा, और किसी का TU का paper होता ह तो trade union का paper जो है, वो आपका बन जाएगा 19 April को, तो अगर ये सारे subjects है, आपके जो मैंने अभी discuss किये, तो respective dates तो आपको यहाँ पे दिये ही है, वो तो आप खुद भी यहाँ से पढ़ के कर सकते हो, और अगर आपका paper समझो, for example, आपने marketing research लिया है, या आपने purchasing and store keeping लिया है, तो आपका usually जो exam है, last paper यहाँ पे, चोबीस तारिक तक आपका exam यहाँ पे खतम हो रहा है, और इनोंने 80-80 SEM-5 की date भी दी है, and that is 80-80 की जो date इनोंने डाली है, and that is 25th of April, तो जैसे ही उसका time table आएगा, वैसे वो भी हम इस channel पे discuss करेंगे, exactly कि किस तरीके से वो time table आता है, तो फिलाल 25th of April, that will be your 80-80 time table, जैसा इनोंने dates दिया था, उसी के base पे यह time table इनोंने दिया है, तो आपको काफी जादा महनत करनी है, आपको हर दिन, एक दिन, दो दिन जैसे महनत करनी है, और अगर आप इसमें अच्छी तरीके से preparation करोगे, time का maximum utilization करोगे, तो आपको काफी अच् इस channel को जो मैंने बनाया है, last minute revision with RSM, last minute revision with RSM एक ऐसा channel है, जो last minute revise करने के लिए बच्चों को काफी help करता है, अभी हमारे कुछ बच्चे होते हैं, कि जो कुछ preparation नहीं करते हैं, last moment में यहां वहां से चीजे धुनते रहते हैं, and accordingly अगर हम देखे तो confused हो जाते है, तो उसके ल last minute revision with RSM का app आपको play store पे दुणना है, और उसमें आपको courses में जाना है, कुछ courses भी मैंने यहां पे बनाया है, free के videos आपको YouTube पे मिल जाएंगे, जिनको कुछ structure format में चाहिए, काफी nominal fees रखा है, अगर आप interested है, तो यहां आप courses चेक करें, अगर आप यहां पे जाएंगे, content section मे देखो, यहां पे पूरा का पूरा foreign currency के videos है, सारे चीजे यहां पे मैंने दिया है, सारे चीजे आपको यहां पे मिल जाएगी, हर chapter wise videos आपको मिल जाएंगे, मतलब जिनको यह confusion होता है, कि last moment में हम क्या पड़े, ऐसी कौन सी चीजे है, उसके ओपर focus करे, ताकि मेरा यह जो exam क्लियर हो जाए, देखो, आपको जितना जादा पड़ा ही करोगे, उतना आप score कर पाओगे, लेकिन अगर आपको कुछ भी चीजे नहीं आती, तो आप यह course जो है, वो मैंने प्रिपार किया है, यह course ले सकते है, यह course चेक आउट करे, यह course फ्री नहीं है, actually, just a nominal fees रखा है, if you are really interested, तो आप घर बेठे भी इसको एनरोल करके आप इसमें से आपके TY की प्रिपरेशन जो है वो कर पाएंगे, तो काफी सारे वीडियो इसमें आपको मिलेंगे, और हर चैप्टर वाइस वीडियो मिलेंगे, वराइटी जितने युनिवर्सिटी में cover होती है, सारी चीज आपको यहां पर मिलेगा, and that will be GST, तोटल 39 वीडियो से इसमें, 30 फाइल से कुछ मॉक टेस्ट भी डाले हुए है, और इसमें आप अगर कंटेंट देखोगे, तो काफी बड़ा-बड़ा सा कंटेंट इसमें आपको मिलेगा, सब कुछ चीज़े है, जो यूज़ली करने के लिए MCQs भी यहां पर आपको मिल जाएंगे, so this is all the details, और कुछ इस साल के जो recent updates आये है, वो भी आपको यहां पर वीडियो में update करते रहता हूँ, और यह exam तक update होते रहेगा, तो indirect tax के भी आपको वीडियो मिलेंगे, GST का भी आपको यहां पर वीडियो मिलने वाला तो एप डाउनलोड करना ना भूले, जिन लोगों को enroll नहीं करना है, कोई problem नहीं है, आप enroll मत करें, लेकिन आप डाउनलोड करके रखे, because जितनी PDFs है, जितनी सारी चीज़े है, वो मैं सारी चीज़े आप में share करते रहता हूँ, और आप में ऐसा नहीं है कि आपके लिए स मैं, आप यहां आप सारी चीज चीजें पेड है, यहां पे अगर स्टडी में आप सारी चीज़े आप को फ्री में तो बहुत सारे वीडियो आपको यहां पर फ्री में मिल जाएगे, तो फ्री में भी आप अगर कुछ वीडियो लेना चाहते हैं, तो यह फ्री में भी वीडियो मिल जाएगे, तो यह सारे टीवाइब़िकॉम के MCQ Series आपको यहां पर मिल जाएगी, यह this will be just to revise, कि आपको अग पढ़ाई किया है, तो ये course में enroll करें, और अगर सारी चीज़े आपने पढ़ी है, सिर्फ revise करना है, तो भी आप course ले सकते हैं, और अगर वो भी नहीं लेना चाते हैं, तो study material में जाईए, free section में जाईए, सब कुछ आपको यहां पे, free का भी बहुत सारी चीज़े आपको यहा कुछ भी हो जाए, प्रिपरेशन करना है, तो अभी आपको आज से ही अपना time table बनाना है, आज से ही आपको अपनी पढ़ाई जो है, वो थोड़ी और extra boost करके पढ़नी है, पिकॉस अगर आप आज से अच्छी तरीके से प्रिपरेशन करने के लिए, एक systematic plan नहीं बनाओगे तो आपको फिर काफी सारी दिक्कते हो सकती है exam में, और semester 6 जो है, उसमें आप अगर fail होते हो, तो कही न कहीं आपका 8080 exam फिर अगले बार आ जाएगा, semester 5 में कुछ बच्चों clear नहीं हो पाए, तो उनको अभी एक rechance मिल रहा है, 8080 exam, additional exam फिर से आ रहा है, तो मैं यहीं चाह जितनी सारी चीज़े आप इसमें पढ़ोगे, उतना आपका revision भी हो जाएगा, और revisionary videos में चैनल पे upload करते रहता हूँ, financial accounting का एक playlist है, indirect tax का एक playlist है, वो सारी चीज़े देखिए, costing के videos बनाया है, जिनको यह डर लगता है कि अभी मुझे कुछ नहीं आता है, क्या करूँ, और अगर app डाउनलोड नहीं किया है, तो app डाउनलोड कर ले, because आपको वहाँ पे बहुत सारी चीज़े exam oriented मिलने वाली है, thank you very much, next part में मिलते है, with some revisionary sessions, with some revisionary videos, thank you all of you, bye bye, take care.